नमस्ते बच्चों, आज के ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। कल के वीडियो में हमने राजा दिलीप वाले पाठ को पढ़ लिया था और उसके शब्दार्थ देख लिए थे। आज के वीडियो में हम राजा दिलीप के पाठ के प्रश्न उत्तर देखेंगे। पहला प्रश्न है, राजा दिलीप किसके पुत्र थे? तो यहाँ पुत्र की जगह क्या आएगा? पूर्वज थे। राजा दिलीप किसके पूर्वज थे? तो किसके थे? राजा दिलीप श्री राम के पूर्वज थे। उनकी पत्नी का क्या नाम था? तो उनकी पत्नी का नाम सुदक्षिणा था। नंदिनी किसकी पुत्री थी? नंदिनी कामधेनु गाय की पुत्री थी। राजा दिलीप और रानी सुदक्षिणा किसके आश्रम में रहे? महर्षि वशिष्ठ के। और रघुकुल वंश किन के नाम पर चला? महाराजा रघु के। तो अब इन प्रश्नों को हम देखेंगे। पहला प्रश्न है, राजा दिलीप किसके पूर्वज थे? यानी किसके दादा परदादा थे? तो इसका उत्तर है, राजा दिलीप श्री राम के पूर्वज थे। उत्तर क्या है? राजा दिलीप श्री राम के पूर्वज थे। अगला प्रश्न है, उनकी पत्नी का क्या नाम था? किनकी पत्नी का? राजा दिलीप की। उनकी पत्नी का क्या नाम था? तो उत्तर है, उनकी पत्नी का नाम सुदक्षिणा था। उनकी पत्नी का नाम सुदक्षिणा था। अगला देखिए, नंदिनी किसकी पुत्री थी? अगला प्रश्न क्या है? नंदिनी किसकी पुत्री थी? तो उत्तर है इसका कामधेनु गाय की। नंदिनी किसकी पुत्री थी? कामधेनु गाय की। अगला प्रश्न है, राजा दिलीप और रानी सुदक्षिणा किसके आश्रम में रहे? नंदिनी गाय की सेवा करने के लिए राजा दिलीप और रानी सुदक्षिणा किसके आश्रम में रहे थे? तो इसका उत्तर है महर्षि वशिष्ठ के आश्रम में। किसके आश्रम में रहे थे? महर्षि वशिष्ठ के आश्रम में। आगे देखिए, अगला लास्ट प्रश्न है हमारा, रघुकुल वंश किनके नाम पर चला? रघुकुल वंश किनके नाम पर चला था जिसके आगे चलकर राम जी हुए थे? तो इसका उत्तर है महाराजा रघु के नाम पर। रघुकुल वंश किसके नाम पर चला था? महाराजा रघु के नाम पर। आगे देखेंगे अब खाली जगह।
यानी रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। प्रश्न क्या है? रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। पहला है, उनके राज्य में प्रजा सुखी थी। खाली जगह में क्या आएगा? सुखी। उनके राज्य में प्रजा सुखी थी। किसके राज्य में? राजा दिलीप के राज्य में। ख है, उन्होंने नंदिनी गाय की लगातार, खाली जगह में आएगा 21 दिन। क्या आएगा खाली जगह में? 21 दिन सेवा का व्रत लिया। उन्होंने नंदिनी गाय की लगातार 21 दिन सेवा का व्रत लिया। अगली खाली जगह है, एक शेर ने नंदिनी को दबोच लिया। तो खाली जगह में क्या आएगा? शेर। एक किसने दबोच लिया था? शेर ने। तो एक शेर ने नंदिनी को दबोच लिया। अगला है, राजा दिलीप की गौ भक्ति अमर है। तो खाली जगह में क्या आएगा? गौ भक्ति। राजा दिलीप की गौ भक्ति अमर है। तो फिर से देखेंगे हम, पहले खाली जगह में आएगा सुखी, दूसरे में 21 दिन लिखा हुआ ही है, एक शेर, और अगली खाली जगह में आएगा गौ भक्ति। इसके बाद देखिए, निम्न में से निम्न में से सही कथन पर राइट एवं गलत कथन पर क्रॉस का चिन्ह लगाओ। यानी जो बात गलत है उसके आगे हमें क्रॉस करना है और जो बात सही है उसके आगे हमें राइट का चिन्ह लगाना है। तो पहली है, राजा दिलीप की रानी का नाम सुलक्षणा था। सुलक्षणा था क्या? नहीं था ना, क्या था? सुदक्षिणा। तो ये पहली पंक्ति गलत है, इसलिए हम यहाँ पे क्या लगाएंगे? क्रॉस का चिन्ह लगाएंगे। राजा दिलीप की रानी का नाम सुलक्षणा था, ये बात गलत है, इसलिए यहाँ पे हमने क्रॉस लगाया। ख है, राजा दिलीप ने नंदिनी गाय की सेवा की। तो ये पंक्ति तो सही है कि राजा दिलीप ने नंदिनी गाय की सेवा की थी, इसलिए यहाँ पे हमने क्या लगाया? राइट का चिन्ह लगाया। अगला है, रानी सुदक्षिणा ने पुत्री को जन्म दिया। तो पुत्री तो नहीं जन्म दी थी, उनके यहाँ तो एक पुत्र जन्मा था जो थे महाराजा रघु के नाम से प्रसिद्ध हुए थे। तो ये बात गलत है, इसलिए यहाँ हम क्या करेंगे? क्रॉस का चिन्ह लगाएंगे। राजा दिलीप की रानी का नाम सुलक्षणा था? नहीं। राजा दिलीप ने नंदिनी गाय की सेवा की? हाँ। रानी सुदक्षिणा ने पुत्री को जन्म दिया? नहीं। इसके बाद देखिए अगला है, विलोम शब्द लिखिए, यानी विपरीत शब्द लिखना है। जो मैंने आपको पहले भी बताया था, जैसा हम कर रहे हैं बिल्कुल उसका विपरीत कार्य करना। जैसे राजा, राजा का रंक, राजा रंक, बचाना मारना, बचाना मारना, धर्म अधर्म, धर्म अधर्म, आशीर्वाद श्राप, आशीर्वाद का विपरीत क्या होगा? श्राप, दृश्य अदृश्य, दृश्य यानी दिखाई देने वाला, अदृश्य यानी जो दिखाई नहीं देता यानी गायब हो जाता है, तो दृश्य और अदृश्य। राजा रंक, राजा रंक, बचाना मारना, बचाना मारना, धर्म अधर्म, धर्म अधर्म, आशीर्वाद श्राप, आशीर्वाद श्राप, दृश्य अदृश्य, दृश्य अदृश्य। तब आपको अपनी कॉपी में ये विलोम शब्द, सही गलत और रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। और ये जो पांच प्रश्न हमने दिए थे, ये पांचों प्रश्न जैसे लिखे हुए हैं वैसे ही सुंदर सुंदर अक्षरों में आपको अपनी कॉपी में करने हैं और साथ ही साथ स्लेट पर लिखकर इन प्रश्नों को याद भी करने हैं। राजा दिलीप किसके पूर्वज थे? श्री राम के। उनकी पत्नी का क्या नाम था? सुदक्षिणा। नंदिनी किसकी पुत्री थी? कामधेनु गाय की। राजा दिलीप और रानी सुदक्षिणा किसके आश्रम में रहे? महर्षि वशिष्ठ के आश्रम में। और अंतिम प्रश्न है, रघुकुल वंश किनके नाम पर चला? महाराजा रघु के नाम पर। तो इस तरीके से सभी प्रश्नों उत्तरों को आपको सुंदर सुंदर।